हेलो डियर स्टूडेंट्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study with Dular में। बच्चों, ये Class 4 का मैथ है, Ch1 है और Ch1 का यहाँ पे जितना क्वेश्चन दिया हुआ है 20 तक है। ये, ये इस चैप्टर का लास्ट क्वेश्चन है, इतना ही तक है और इसके बाद हम लोग Ch2 में चले जाएंगे। तो यहाँ पे हम लोग आज इसको Solve कर लेंगे। सबसे पहले यहाँ पे क्वेश्चन हम लोग पढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर 11 है। इससे पहले का क्वेश्चन मैं इसके पहले वाले वीडियो में दे चुका हूँ। तो यहाँ पे हम लोग क्वेश्चन को पढ़ते हैं। Anil has rupees 844 in his bank account. Anil के बैंक अकाउंट में 844 रुपये है। While Sumit has 638 rupees in his account, जबकि सुमित के अकाउंट में 638 रुपये हैं। How much more money does Anil have, तो अनिल के पास कितना ज़्यादा रुपया है। तो इसमें कुछ करना नहीं है, सिंपली इसमें माइनस कर देना है, घटाना है और इसका आंसर आ जाएगा। तो हम लोग एक पेपर ले लेते हैं, ये ले लेते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 11 और इसमें माइनस करना है। तो माइनस करना है तो जो बड़ा होता है उसको पहले लिखते हैं। यहाँ पे 844 रुपीज़ अनिल के पास है और सुमित के पास है 638। इसको करते हैं माइनस, तो यहाँ पे 14 हो गया, 14 में से 8 तो 6 हो गया, और यहाँ पे 3 हो गया, 3 में से 3 0, और यहाँ पे 8 में से 6 2। तो इतना रुपया अनिल के पास ज़्यादा है। तो यही आंसर हो जाएगा रुपीज़ 206 रुपया, 206 rupees Anil has more money, उसके पास इतना रुपया ज़्यादा है। अब क्वेश्चन नंबर 12 ले लेते हैं। तो सबसे पहले पढ़ेंगे हम लोग क्या है यहाँ पे। Veena bought 3 K G two hundred seventy five gram potato, इतना आलू खरीदती है वो, and 2 K G twenty five gram tomatoes, और इतना टमाटर खरीदती है। How much total vegetables did she buy, तो यहाँ पे टोटल पूछ रहा है, इसका मतलब है कि इन दोनों को ऐड करना है। तो यहाँ पे 3 के जी, एक काम करते हैं इसमें सबसे पहले हम के जी को लिख लेते हैं यहाँ पे के जी, और यहाँ लिखते हैं ग्राम, ये हो गया। उसके बाद के जी को यहाँ रखते हैं, 3 के जी हो गया, 3 के जी और ग्राम में हो गया 275। उसके बाद के जी में फिर आ गया 2 के जी और यहाँ पे 25 ग्राम लिखा हुआ है, तो यहाँ से नहीं लिखेंगे, इधर से बराबर करेंगे। इसका मतलब है कि यहाँ 0 रखेंगे, 0 25 ग्राम। अब इसको कर देंगे ऐड। अक्सर यहाँ पे बच्चे गलती करते हैं, तो यहाँ पे इस तरह से हो जाएगा और इसको ऐड कर देंगे, 5 5 0 हो गया, 5 5 10 हो गया, 10 के 0 हो गया, तो यहाँ पे 0 लिख लिए, हाथ में 1 बच गया, 7 2 9 और एक हाथ वाला 10 हो गया, फिर यहाँ पे 0 हो गया और 1 बचा हुआ है, 2 और 1 3 हो गया, 300 ग्राम्स हो गया, और यहाँ पे केजी में 2 3 2 हो गया तो 5 हो गया। तो इस तरह से 5 के जी 300 ग्राम इसका आंसर हो जाएगा।
ये हो गया, तो इसका आंसर ये है, कंप्लीट हो गया। क्वेश्चन नंबर थर्टीन ले लेते हैं। थर्टीन में क्या कह रहा है, a bottle has eight hundred M L medicine in it, एक बोतल में आठ सौ एम एल दवाई है। If each one of two seventy five patients is given one M L medicine, अगर उस दवाई में से दो सौ पचहत्तर पेशेंट को, रोगी को एक एक एम एल करके पिला दिया जाता है, how much medicine is left in the bottle, अब बोतल में कितनी दवाई बची हुई है, तो आठ सौ एम एल है, इसमें से इतना पिला दिया, मतलब माइनस कर देना। तो यहाँ पे हम लोग कर लेते हैं थर्टीन का, थर्टीन एट हंड्रेड एम एल है, एट हंड्रेड एम एल, और उसमें से टू सेवेंटी फाइव पेशेंट्स को वन वन एम एल करके पिला दिया जाता है, तो इतना माइनस हो जाएगा। यहाँ पे टेन हो गया, फाइव, टेन में से फाइव तो फाइव हो गया, यहाँ नाइन हो गया, नाइन में से सेवन तो टू हो गया, और यहाँ से एक कम हो जाएगा, सेवन में से टू फाइव, मतलब five hundred twenty five M L बच जाएगा, एम एल लेफ्ट। ये आंसर हो जाएगा इसका। कंप्लीट हो गया question number thirteen. Question number fourteen पे आते हैं। यहाँ पे क्या कह रहा है, a bundle of plastic pipe measures 32 metre 80 centimetre, Aruna cuts off 15 metre 25 centimetre pipe. एक पाइप है जिसकी लंबाई है 32 मीटर और 80 सेंटीमीटर। अरुणा उस पाइप को 15 मीटर 25 सेंटीमीटर पाइप को काट के अलग कर देती है। How much pipe is left in the bundle, तो अब जो है उसमें कितना लंबा पाइप बच गया, तो इसके लिए हम लोगों को माइनस करना पड़ेगा। तो यहाँ पे माइनस कर लेते हैं फोर्टीन नंबर, और पाइप का लंबाई है थर्टी टू। इसमें क्या करते हैं, सबसे पहले हम मीटर लिख लेते हैं, यहाँ पे मीटर हो जाएगा और यहाँ पे सेंटीमीटर हो जाएगा, सेंटीमीटर, और मीटर में हम लिखते हैं थर्टी टू और यहाँ पे लिखते हैं एटी सेंटीमीटर। उसके बाद इसको माइनस करना है, इतना काट लिया गया है, पंद्रह मीटर और twenty five centimetre, twenty five centimetre. अब यहाँ माइनस कर देते हैं, यहाँ पे टेन हो गया, फाइव तो फाइव बच गया, यहाँ पे सेवन, सेवन में से टू तो यहाँ फिर फाइव बच गया, ये सेंटीमीटर में आ गया, और यहाँ पे टू मतलब ट्वेल्व में से फाइव, सेवन हो गया, और यहाँ बच गया टू, टू में से वन तो वन, इतना मीटर और फिफ्टी फाइव सेंटीमीटर, ये हो जाएगा इसका आंसर। फिफ्टीन में हम लोग देखते हैं क्या है।
Amy arranges 124 wooden blocks, 124 wooden blocks वो अरेंज कर रही है इक्वली इन फोर रो, बराबर बराबर चार लाइन में उसको लगाना है 124 वुडन ब्लॉक्स को। Find the numbers of blocks she puts in a row, मतलब एक रो में कितने ब्लॉक्स वो लगाएगी। तो इसका, इसको बनाने के लिए हम लोग को इसको डिवाइड करना पड़ेगा। तो कर लेते हैं यहाँ पे 15 नंबर यहाँ ले लेते हैं 15, इसको 4 से 124 को करना है डिवाइड। तो 4 थ्री से ट्वेल्व हो गया, 12 यहाँ कट गया और 4 नीचे आ गया, 4 वन जा 4, तो ये कट गया। मतलब एक रो में कितना होना चाहिए, 31 वुडन ब्लॉक्स। तो यहाँ पे लिख देते हैं 31 वुडन, ये आंसर हो जाएगा, कंप्लीट हो गया। क्वेश्चन नंबर 16 पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर 16 में दिया हुआ है a man earns 240 rupees by working in a field for a day. एक व्यक्ति एक दिन में खेत में काम करके, एक खेत में काम करके 240 रुपया कमा लेता है। How much money does he earn at the end of a month, तो एक महीने के अंत तक वो कितने पैसे कमा लेगा। In which he works for 28 days, जबकि वो महीने में 28 दिन ही काम करेगा, तो फिर वो कितने पैसे कमा लेगा। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, 240 को 28 से हमको मल्टीप्लाई कर देना होगा, इसका आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर 16, यहाँ पे आप लोगों को क्वेश्चन दिखने वाला नहीं है। क्वेश्चन नंबर 16 यहाँ ले लेते हैं, 16 और यहाँ है 240, 28 डेज वो काम करता है महीने में, तो इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं। सबसे पहले 0 हो जाएगा, एट फोर जा थर्टी टू, थर्टी टू, ये हो गया 2 और बच गया 3। इसको लिख लेते हैं, अदरवाइज गड़बड़ होने की संभावना रहता है। और एट टू जा सिक्सटीन, सेवनटीन, एटीन, नाइनटीन, तो यहाँ पे 19 लिख लेते हैं, ये हो गया। उसके बाद फिर से क्रॉस लगाते हैं और यहाँ पे 0, फोर टू जा एट हो गया और टू टू जा फोर हो गया। मल्टीप्लाई में आपको बिल्कुल सीधा सीधा रखना है, अदरवाइज गलती हो जाएगा। फिर इसको करते हैं ऐड, ऐड कर लेते हैं 0, यहाँ 2 हो गया और nine eight, eight eight sixteen, one seventeen हो गया, सेवनटीन का सेवन, वन हाथ में बचा हुआ है, यहाँ पे 5 हुआ और 1 6 हो गया। मतलब इतना रुपीज वो कमा लेगा, कितना, 28 डेज में। तो ये इसका आंसर हो जाएगा। कंप्लीट हो गया, इसको कर देते हैं। और क्वेश्चन नंबर 17 क्या दिया हुआ है, क्वेश्चन नंबर 17 क्या दिया हुआ है, सबसे पहले पढ़ लेते हैं। This kite is made of many triangles. ये जो काइट दिखाया दे रहा है यहाँ पे, ये काइट के जैसा तो है नहीं, ये जो है पेंटागोन है, पांच कोना इसमें, 1 2 3 4 5, तो यहाँ पे कितने ट्रेंगल्स है, मेनी ट्रेंगल्स, बहुत सारे ट्रेंगल है। You can see one side, you can see one inside the other, मतलब एक साइड से दूसरे साइड में वो दिखाई दे रहा है। How many triangles can you count, इसमें से आप कितने ट्रेंगल्स को गिन सकते हैं। तो यहाँ पे इस तरह का क्वेश्चन दिया हुआ है कि फोर क्लास के बच्चे ना तो इसको बना पाएंगे और ना ही समझ पाएंगे। फिर भी मैं यहाँ पे इसको, इसको बनाने में थोड़ा लंबा समय लग जाएगा। ऑलरेडी मैंने इसे बना कर रखा हुआ है, मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे है इसका आंसर क्वेश्चन नंबर 17 का, ये देखिए क्वेश्चन नंबर 17 का ये है, वो काइट है यहाँ पे और इसमें ट्रायंगल काफ़ी सारा बना हुआ है। तो मैंने A B C D E F G H इस तरह से नाम दे दिया है और इसको इसमें 23 ट्रायंगल्स आ रहे हैं। तो 23 ट्रायंगल्स किस तरह से आ रहे हैं, यहाँ पे सारा लिखा हुआ है इस तरह से। तो इसको आप कैसे बना सकते हैं, ये सारा लिखना तो आपके लिए बहुत ही मुश्किल काम है। तो कैसे बना सकते हैं, ये क्या करना है, सबसे पहले ए, आप देख रहे हैं ए से, ए से जितना भी ट्रायंगल बनता है यहाँ पे ए से सारा ले लीजिए। तो यहाँ से ए से लिया हुआ है A B C A B F A B G, मतलब यहाँ ए ए ए से जितना भी एक बार में बनता है सारा ए से बना लेते हैं। यहाँ तक, यहाँ पे 8 हो गया, 9 10 ए से बन गया। उसके बाद बी से बनाते हैं जितना भी बन सकता है, बी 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 तीन ठो बना। उसके बाद सी से बनाते हैं, सी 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 सी, और फिर यहाँ पे पाँच ठो सी से बन गया। फिर डी से बनाते हैं जितना बच जा रहा है, किसी को रिपीट नहीं करना है। डी डी ये दो ठो बन गया और यहाँ ई से फिर दो ठो बन गया और एफ से एक ठो बना। तो इस तरह से करके आप इसको बना सकते हैं। अदरवाइज फोर क्लास के बच्चे के लिए काफ़ी मुश्किल क्वेश्चन है ये। तो ये आप यहाँ से देखकर इसको लिख सकते हैं, या फिर जो है आप जब ऊंचे क्लास में जाएंगे तो फिर आपको समझ में आएगा। तो इसके बाद क्वेश्चन नंबर 18 यहाँ ऑलरेडी मैंने बना कर रखा हुआ है, क्योंकि अगर इसको यहाँ पे मैं बनाता हूँ तो काफ़ी लंबा समय लगेगा। पहले क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। यहाँ पे ये देखिए question number 18, draw a pictograph of the chocolates sold by 4 persons in a day. एक दिन में 4 बच्चे इस प्रकार से चॉकलेट्स बेचते हैं और इसका यहाँ पे डेटा दिया हुआ है, पर्सन्स टीना, नीना, विवेक, रोहित और नंबर ऑफ चॉकलेट्स, वो कितना चॉकलेट्स बेचते हैं इस तरह से दिया हुआ है। ये 45 हो गया, 60, 30, 55 हो गया। और इसको ड्रॉ ए पिक्टोग्राफ, एक पिक्टोग्राफ के रूप में ड्रॉ करके दिखाना है। यही चीज़ रहेगा लेकिन पिक्टोग्राफ के रूप में रहेगा। तो यहाँ पे ऑलरेडी बना हुआ है। अब यहाँ पे आपको स्क्रीन पे पूरा क्वेश्चन नंबर 18 का ये सॉल्यूशन दिखाई दे रहा होगा। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 18 है और सबसे पहले इन्फॉर्मेशन देना है कि आप यहाँ पे क्या बना रहे हैं। तो यहाँ the chocolates sold by 4 persons, 4 व्यक्तियों द्वारा चॉकलेट्स को बेचे हुए ये डाटा यहाँ पे एक पिक्टोग्राफ दिया हुआ है, इसको यहाँ पे हम लोग शो कर रहे हैं। और इसमें यहाँ पे दिया हुआ है here one Symbol represents five chocolates. एक सिंबल जो है, एक इस तरह का जो पिक्चर है वो दिखा रहा है, पांच चॉकलेट्स को दिखा रहा है। और यहाँ पे दिया हुआ है नंबर ऑफ चॉकलेट्स। फिर यहाँ पे जो बच्चे जिन्होंने बेचा है उन लोगों के नाम हैं टीना, नीना, विवेक, रोहित, और उन लोगों ने जितने बेचे हैं, जैसे कि यहाँ पे कितना है one two three four five six seven eight nine, nine है तो नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव हो गया, यहाँ पे हो गया सिक्सटी और ट्वेल्व, ये ट्वेल्व है वो सबसे ज़्यादा ट्वेल्व है तो ट्वेल्व फाइव जा सिक्सटी हो गया, और यहाँ पे हो गया सिक्स तो सिक्स फाइव जा थर्टी हो गया, और यहाँ पे हो गया एलेवन है तो एलेवन फाइव जा फिफ्टी, फिफ्टी फाइव हो गया। तो इस तरह से यहाँ पे रिप्रेजेंट करके दिखा देना है आप लोगों को। ये जो पिक्चर मैंने यहाँ पे बनाया है, आप दूसरा पिक्चर भी बना सकते हैं। ये इजी पिक्चर, आप इससे भी ज़्यादा इजी पिक्चर बना सकते हैं, उससे क्या होगा कि आपका समय बचेगा। इस तरह से क्वेश्चन नंबर एटीन समाप्त हो जाता है। उसके बाद ये क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, और यहाँ पे फिल इन द ब्लैंक्स भरने के लिए कहा गया है। The first month of the year is, साल का पहला महीना कौन सा होता है? तो सभी बच्चे जानते ही हैं, तो वो जनवरी होता है। ये हो गया। उसके बाद the minute hand takes dash hour to complete a round, मतलब एक चक्कर, अगर मिनट हैंड एक चक्कर लगाता है, कंप्लीट चक्कर लगाता है तो कितना आवर होगा? तो इसका हो जाएगा one, one hour, one hour. Spelling में भी लिख सकते हैं। और यहाँ पे in a non leap year, non leap year, leap year में क्या होता है, थ्री सिक्सटी सिक्स डेज होता है। तो नॉन लीप ईयर में फरवरी हैज डैश संडेज, तो नॉन लीप ईयर हो या लीप ईयर हो, फरवरी में उतना ही संडेज होता है। तो कितना होता है, फोर संडेज। तो फोर यहाँ पे लिख देते हैं, फोर संडेज। और यहाँ पे डी नंबर है one eighty minutes make dash hours, one eighty, तो सिक्सटी मिनट्स में वन आवर होता है, और सिक्सटी, सिक्सटी का कितना बार हो गया ये, सिक्स थ्री जा एटीन होता है, मतलब थ्री बार हो गया, तो यहाँ पे थ्री आवर्स हो जाएगा, थ्री आवर्स। ये हो गया कंप्लीट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। इसको पहले पढ़ते हैं हम लोग। Ajay had seven boxes of oranges containing eight seventy five pieces. Ajay के पास ऑरेंजेस का सात बक्सा था और सातों बक्सों में मिलाकर आठ सौ पचहत्तर ऑरेंजेस था। Supriya bought four boxes from him. Supriya उससे चार बक्से खरीद लेती है। How many pieces of oranges Ajay has now. अब अजय के पास कितने ऑरेंजेस बच गए हैं? तो इसको हम लोगों को पेपर पे ही बनाना होगा।
अजय के पास सेवन बॉक्सेस था और 875 पीसेस ऑरेंजेस था। तो सबसे पहले हम लोगों को पता करना होगा कि वन बॉक्स में, एक बक्से में कितने ऑरेंजेस थे। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले सेवन से इसको डिवाइड कर देना पड़ेगा। उससे हमको पता चल जाएगा कि वन बॉक्स में कितने ऑरेंजेस हैं। तो इसको डिवाइड कर देते हैं, तो सेवन वन जा सेवन हो गया, सेवन इसको माइनस किए तो वन हो गया, और फिर यहाँ पे सेवन नीचे आ गया, और सेवन टू जा फोर्टीन हो गया, फोर्टीन कितना बच गया यहाँ पे थ्री और यहाँ पे कट गया, ये फाइव यहाँ नीचे आया, और सेवन फाइव जा थर्टी फाइव कट गया ये। इसका मतलब है कि वन बॉक्स में one twenty five oranges in each box, सभी बक्से में 125 ऑरेंजेस हैं। तो उसके पास कितने बॉक्सेस, चार बॉक्सेस सुप्रिया खरीद लेती है, तो अब उसके पास कितने बॉक्सेस है, three boxes. Ajay, Ajay has three boxes now, और थ्री बॉक्सेस में कितने ऑरेंजेस हो जाएंगे, three into one twenty five, तो कितना हो गया, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, वन बच गया, और थ्री टू जा सिक्स और वन सेवन हो गया, और यहाँ पे थ्री वन जा थ्री, तो थ्री सेवेंटी फाइव ऑरेंजेस, इतना ऑरेंजेस उसके पास अब बचा हुआ है। ये इसका आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे चैप्टर वन पूरी तरह समाप्त हो गया है। अगर हमारा यह वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल होता है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए, और इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और इसके अगले एक्सरसाइज को Solve करने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।